हाँ जी भाई लोक्त के सब्सक्राइबर हैं तो आपको पता होगा कि ये विंटर फेशन का पार्ट टू है और जिन भाईयों ने पार्ट वन नहीं देखा है तो भाई मैं आपको हाइली रेकेमेंड करूँगा कि आप पार्ट वन ज़रूर से देखना विकोज उस वीडियो में हमने बेसिक बहुत इंपोर्टेंट फेशन रूल्स के बारे में सिखा है तो मेरे भाईयों विदाउट वेश्टिंग इने टाइम लेट गेट स्टार्टेड देखो भई अगर आपके पास कोई भी जेकेट नहीं न तो फिर आपको लेना चीए एक बॉमबर जेकेट्स क्या होते हैं देखो यह एं眉रिकन पाइलेट्स जीन्Е काह जाता था तो यह जेसे जेकेट्स पेंते थे थे ना उनको वह करś touring लिए ठीक प्रूप बॉमबर जेकेट्स की बात की जाएना तो insignificant अठीम बॉमबर जेकेट्स होते हैं ये एकदम short और slim होते हैं देखो अगर आपको मेरी तरह simple और classy look पसंदेना तो फिर आपको लेना ची इस type का एक basic bomber jacket देखो bomber jackets में ना मेरी पहली recommendation है black bomber फिर I won't recommend brown bomber and then you go for navy blue and olive green ये होते हैं basic colors जो आपको एकदम simple classy और थोड़ा mature look देते हैं देखो इंडिया में ना सबसे बड़ी problem है sizes की sizes ना बहुत limited इस देश में क्योंकि हमें बस small medium और large size मिलती है अगर हम बात करें अमेरिका की यूरोप की तो आपको ना वहापर बहुत सारी sizes मिलती है जैसे की small, small medium, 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 large ऐसे बहुत सारी sizes मिलती है देखो अगर आपको इंडिया में एक perfect size का jacket लेना है तो आपको दो चीजों पर focus करना है पहला है आपके jacket की sleeves आपके कलाई पर end होनी चीए ना कलाई से ज़्यादा आगे ना पीछे दूसरा है आपके jacket की zip लगाने के बाद आपको ये notice करना है कि आपकी jacket आप पर एकदम fit आनी चीए या jacket थोड़ी से tight होगी तो भी चलेगा कोई problem नहीं है मिर भाई देखो अगर आप एक मोटे बंदे होना तो फिर आप पर bomber jacket उतना सही नहीं लगेगा लेकिन अगर आप एक पतले बंदो ये फिर मेरी तरह gym जाने वाले बंदे हो तो भाई bomber jacket आप पर बहुत तगड़ा लगेगा देखो भाई यो bomber jackets में ऐसे बीच में zip लगी होती बट एसे भी jackets आते हैं जिनमें बीच में ऐसे buttons लगे होती हैं उन्हें हम कहते हैं varsity jackets ये jackets आपको थोड़ा young look देते हैं देखो अगर आप एक college जाने वाले बंदे होना तो आप definitely varsity jackets पहन सकते हो ये jackets आपको काफी stylish दिखा देखो भाई अगर आपने denim jacket के साथ एक perfect outfit create करी ना तो भाई शादी में आप सबसे stylish और fashionable बंदे दिखने वाले हो देखो इस वीडियो के end में आपको कुछ ऐसे clothing items बता हुआ जिनका use करके आप winters में बहुत सारी stylish outfits बना सकते हो तो भाई वीडियो को end तक जरूर से देखना देखो भाई denim jackets में आपको ज़्यादा आतरंगी colors ने लेने चीए देखो भाई मेरी मानो तो आपको denim jackets में बस दो colors लेने चीए पहला है black and second sky blue इस टाइप का denim jacket बस भाई ये दो colors बहुत है आपको super stylish दिखाने के लिए और denim jacket लेते टाइम आप ये make sure करें कि jacket आपकी body पर perfectly fit आना चीए देखो अगर आप एक मोटे बंदे होना तो ये jacket भी आप पर सही नहीं लगेगा देखो जितने भी मोटे बंदे मेरी वीडियो देख रहे हैं मैं उन सबसे किया ना चाहूंगा कि भाई प्लीज इस्टैलीज दिखने पर नहीं अपने weight loss पर focus करो अगर आपने मे बहुत जल्दी fitness series भी start करेंगे और जिन भाई यो ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना चलिए आगे बढ़ते हैं चलो अब बात करते हैं लेदर जैकेट की देखो अगर आप एक लेदर जैकेट खरीद रहो होगे तो उस पर एसे क्रीजेज आ जाएंगे पर जैसे ही आपने उंगली वहां से हटाई आपने वह प्रेस हटाया तो लेदर फिर से अपनी शेप मेंटेन कर लेगा वह होता है असली लेदर दूसरा एक और तरीका है कि जब आप लेदर को जला रहे होते हो तो अगर 30 सेक पर्सनालेटी होगा आपका जैकेट इसलिए डिपेंडिंग और यूर पर्सनालेटी बाई यूर लेदर जैकेट तेखो अगर आप एक लंबे चोड़े एकदम रोयल बंदे हो आपकी बोडी है तब मेरे सबसे आपको इस टाइप के बड़े कोलर वाले जैकेट पहनने ची आप कोई भी हुडी खरी दो आपको ये बेसिक रूल को फोलो करना है सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि आपकी हुडी पर ज्यादा पैटर्न्स नहीं होने चीए हुडी एकदम प्लैन सिंपल और बेसिक कलर की होनी चीए कि हुडी आपको ज्यादा मोटी नहीं लेनी चीए ये एकदम बच्चो टाइब दिखती है आपको थोड़ी सी पतली हुडी लेनी चीए इस टाइब की चो आपको गरम भी रखेगी प्लस इस्टैलिस भी दिखाएगी तीसर आपको ध्यान रखना है कि आपकी हुडी आपकी बोडी पर पर परफेक्टली फीट आनी चीए हुडी आपकी बोडी से ऐसी लटकती हुई नहीं दिखनी चीए हुडी की परफेक्ट साइज है कि आपकी हुडी आपको बिल्कुल हक करनी चीए ना ज्यादा लटकी हुई ना ज्यादा फिटिंग देखो नॉर्मली हुडी इसको आप जिन्स के साथ जोगर्स के साथ या बट एक और जबर जस्तर तरीका है देखो नॉर्मली न हम लोग जेकेट के साथ इसे प्लेन टीशेट पहनते हैं पर जेकेट के साथ अगर आपने एक दब थंडे मोसम में हुडी पहन ली न तो भाई आप क्या ही तगड़े दिखोगे यार क्योंकि वो जो आपकी नेक के पी वाइट कलर और ब्लेक कलर के हाफ स्लीव वाले टीशेट भाई ये दो टीशेट तो जरूर से होने चाहिए आपके पास बहुत सस्ते मिलते हैं धाइसो तीन सु रुपए में मिल जाएंगे चलो अब आप ये समझ लो की आउटफिट कैसे बनानी है देखो आपने ब्लेक ज दिखान रखना है कि आपको ये आउटफिट में हमेशा नीचे वाइट कलर की शूज ही पहनना है आप वाइट कलर के स्निकर्स पहन सकते हो भाई बहुत तगड़ी आउटफिट है और अभी की टाइम पर विंटर की शादियों के लिए ये आउटफिट वन ओप दी पहन के जाते हैं तो भाई 400-500 रुपए के स्निकर आते हैं और वो ले लो क्यों पूरी आउटफिट की बारा बजाते हो या कजब बेच जती है सारे क्लोधिंग आइटम्स की बेश्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी वहाँ पे जाके आप इनको इजीली पर्चेस कर सकते हो देखो विंटर फेशन के पार्ट वन में किये गए कॉमेंट्स का में रिपलाई कर देता हूँ या पे शिवम भाई ने कॉम इसकी नी भाई से कहना चाहूँगा कि भाई टेंशन मत लो अगर आपके कॉमेंट्स आये तो हम इस चैनल पर बहुत जल्दी फिटनेस सीरीज भी स्टार्ट करेंगे जिसमें आपको वेट गेन वेट लोस और नुट्रेशन के बारे में बहुत ही अच्छे से सीखने को मिल एक और कॉमेंट है कि बहुत है अगर आपको फेशन फिटनेस और ग्रूमिंग से रिलेटेड कोई भी क्यूरी है तो आप मुझे कोमेंट कर सकते हो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपकी कमेंट का रिपलाइज जरूर करूंगा तो बहुत वीडियो अच्छे लगी हो तो ला बाइबाइबाई